प्रभाद स्वागत है आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार सेर नमस्कार हकिन साथ प्रभाद जी आपका बहुत स्वागत जैहिंद गुरुजी एक रिक्वेस्ट है मेरा फोन जल्दी नहीं कातिएगा पूरी बात सुन लिजेगा बहुत तकलीफ में हूँ है ठीक है हम फोन नहीं काटते हैं हमार दूसरे डिपार्टमेंटे उनसे दरखास से इनका फोन की पूरी बात जोर के रिक्वेस्ट है ठीक है ठीक है गुरु जी बिटिया का तो माजूनार केर चल ला है पहली खतम होई है दूसरी तब चल लही है काफी राहत है काफी आराम है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत मुबार्टमेंटी कम थी सर्दी जुकाम बुखार हो रहा था और बाल सफेद हो रहे थे उसमें भी बाल में भी है रुकावट है सर जी अभी मैं मैं सर HIV पेसेंट हूँ 20 साल पुराना और दवा का जो नुक्सानात है उसको रोकने के मुझे कोई ऐसा नुक्सा दीजिए जो मेरा सब कुछ ठीक्ता आप हो क्योंकि साइट इफेक्स से मुझे स्कीन डीजिज है पहरों के नाकून मैं सरसा गया है और डेंडर अप इतना है जो चेरे पर भी चेरा साफ करने पर डेंडर अप सा निकलता है दाड़ी में बालो मे यह आपका सेंपू भी मंगवाया ओफॉलोजी का तेल और यह क्याना मैं किस वास सभी यूज कर रहा हूं लेकिन अभी बहुत जादा फायदा नहीं और मुझे 20 साल से बाबासीर की भी सिकाया से कब जी खूब रहती है दिए एक ख़बर ने तो बड़ा खुश कर दिया हम हमें परसंद हो गई आत्मा हमारी के बच्ची को फायदा है यह बच्चे हमारा मुस्तक्बिल है इसको फायदा शुरू हो गया मैं बहुत खुश हो गया पांच-छे महीने किलाना बच्ची को और मेरी तरफ से प्यार करिए अब आपका रोग ऐसा है जिसमें इम्यूनिटी की सख जरूरत है आपको भी याद रखें इसमें आपको नजला खांसी बलगम यह नहीं होना चाहिए अगर आप यह चाहते हैं कि आपकी पूरी जिन्दगी आखरी सांस तक आप ऐसे जीएं जैसे आपको है चाई भी है यह नहीं तो खांसी नजला बलगम छी के मताने कि आप फायदा पहुचाते तो यह दबा नहीं पहुचाती है, इमिनिटी पहुचाती है, जिसकी इमिनिटी भी होती है उसकी इमिनिटी मधबूत कर देते हैं, वो अपनी बिमारी से खुद लड़ता है तो ब препशी वाली दबा आप भी खाना शुरू कर दें. एक चमच दो बार गरम पानी से ये जरूरी है आपके लिए भी ये सिर्फ एक ही चीज़ को ठीक नहीं करता इम्मुनिटी को अच्छा करता इम्मुनिटी बच्ची मान लगी वो अच्छी होने लगी आपके अंदर इम्मुनिटी रहेगी तो आपको भी शेहत रहेगी अपनी दवाएं खाते रहें और एक चुटकी नमक जैतून एक चुटकी खाने का सोड़ा पानी में मिलाएं और इस पानी से अल्ची को हलका सा भून कर रख लें ज्यादा नहीं भूनना और पॉडर बना कर रख लें एक चमच अल्ची खाके ये एक खुरा की जरूर ले लिया करें रोज़ाना इससे आपका एसिडिटी कब्स बावासीर वरम मैदे पे वरम आतों पे वरम लीवर पे वरम किड्नी पे पे वरम इन्फेक्शनस इन्फेक्शनस को ये खतम करती है पेट अच्छा रखती है बावसीर को खतम करती है फिर ये मैन पार्ट्स ऑब बाड़ी जो पांच आर्गन हैं हमारे जिसम के लीवर किड्नी मैदा दिल और दिमाग फेपड़े इनको तंदुस लगती है ये पार सांस तक सेहत की ले सकता है बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए